हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? जैसा कि आपको पता है कि CUET एग्जामिनेशन के लिए आपके जितने भी टॉपिक्स हैं सिलेबस में उन सभी को हम एक एक करके वन शॉट के रूप में खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर आपको लीगल मैक्सिम्स का पूरा एक वन शॉट दिया गया है। उसके बाद जो है हमने पूरा का पूरा एक वन शॉट हमारे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के लिए बनाया था। अब आज हमारा उद्देश्य होगा कि हम Law of Torts जो है, जो आपके सिलेबस में दिया गया है, उसको उतना पूरी तरह से यहाँ पर कंप्लीट करें। यहाँ पर आज आपको जानने को मिलेगा कि बेसिकली Law of Torts होता क्या है या रादर टॉर्शियस लायबिलिटी क्या होती है। उसके बाद आप जरूर जानेंगे कि टॉर्ट कितने प्रकार के होते हैं जो कि आपके सिलेबस में दिए गए हैं। एंड उसके बाद आगे जाके आप ये भी जरूर जानेंगे कि what is the difference between strict liability and absolute liability. तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please do hit that subscribe button and also इस पर्टिकुलर सेशन को लाइक कर दें एंड शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ जो कि प्रिपेयर कर रहे हैं for CUET examination from legal domain. ठीक है, चलिए तो सेशन की करते हैं शुरुआत। जैसा कि आप जानते हैं, my name is Aditya Rai and I am a faculty for your legal part. यहां पर मैं आपको लीगल करंट अफेयर्स और लॉ जो है वो पढ़ाता हूं और समझाता हूं उससे जुड़े हुए इंट्रिकेसीज को। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि आज हम पढ़ने वाले क्या हैं। तो आज हमारा डिस्कशन का टॉपिक जो है वो होगा Law of Torts. तो सर Law of Torts क्या होता है, कैसे ये हमारे बाकी कानूनों से अलग है और क्यों हमें ये पढ़ने की आवश्यकता है, ये सारी चीजें आज हम इन डिटेल यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इंट्रोडक्शन से। इंट्रोडक्शन की अगर बात की जाए तो आपको पता होना चाहिए कि जो ये शब्द है टॉर्ट, ये जो शब्द है ये लिया गया है from a word which is named as tortum. Tortum. And जब हम बात करते हैं वर्ड टॉटम की, तो टॉटम का मतलब होता है बेसिकली ट्विस्टेड या something which is not as usual. ठीक है, समथिंग which is twisted, या फिर ये क्या है sir, this is a wrong. And when we say a wrong, something which is not right is known as wrong. जो चीज सही नहीं है उसको हम गलत कहेंगे। तो यहां पर जब हम टॉटम वर्ड का यूज कर रहे हैं या रादर टॉट वर्ड का यूज कर रहे हैं जो कि लैटिन वर्ड टॉटम से डिराइव किया गया है, तो उसका मतलब बेसिकली होता है ट्विस्टेड या something which is not right, जिसको हम रॉन्ग कंसिडर करेंगे। बट जब हम टॉर्ट, Law of Torts की बात करते हैं तो यहां पर हमारा उद्देश्य होता है कि हम पढ़ें about something which is known as civil wrong. Civil wrong यानी यहां पर हम जो चीज पूरा का पूरा पढ़ने वाले हैं टॉर्ट्स के बारे में, वो एक सिविल रॉन्ग है, वो एक क्रिमिनल रॉन्ग नहीं है। यहां पे कोई इंटेंशन नहीं है सामने वाले व्यक्ति को जो है हमें क्रिमिनल ऑफेंस उसके अगेंस्ट करना है, नहीं, ये जो है एक सिविल रॉन्ग की तरह यहां पर कंसिडर किया जाएगा। ठीक है, तो दस अगर हम इन सभी चीजों को एक बार क्लब करें, so tort is basically defined as a civil wrong या फिर a wrongful act या फिर a wrongful act of one either intentional या फिर वो होगा एक्सीडेंटल। लेकिन इसकी वजह से क्या हो रहा है सर? इसकी वजह से इंजुरी या हार्म कॉज हो रहा है to the other person. And जब भी कभी इस प्रकार का इशू होगा तो वहाँ पर एक सिविल सूट चलाया जाएगा एंड ये जो सिविल सूट है उसके अगेंस्ट सिविल एक्शन लिया जाएगा, जिसमें आपको मिलेंगे damages. Damages is basically compensation. अगर आपको याद हो, हमने पढ़ रखा है about something which is known as contract. जब हमने कॉन्ट्रैक्ट के बारे में पढ़ा था तो हमने ये पढ़ा था कि उसमें भी डैमेजेस मिलते हैं, बट उसमें किस प्रकार के डैमेजेस मिलते हैं? The damages which are pre decided by the parties, and उस डैमेजेस को हम क्या कहते हैं? Liquidated damages. बट जब हम बात करते हैं टॉर्ट्स की, तो टॉर्ट्स में किस प्रकार का डैमेज मिलता है आपको? सर यहाँ पर आपको मेजरली देखने को मिलता है अनलिक्विडेटेड डैमेजेस। अनलिक्विडेटेड का मतलब क्या होता है सर? अनलिक्विडेटेड डैमेज का मत-, मतलब होता है something which is not pre decided, something which is not pre decided, जो पहले से डिसाइड नहीं किया गया था उसको हम अनलिक्विडेटेड डैमेजेस के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे। Now we are also talking about a term जो कि आपकी किताब में दिया गया है, and that is injunction. Injunction, अगर आपको इंजंक्शन के बारे में समझना है तो सिंपल टर्म्स में, अगर मैं सिंपल टर्म्स में आपको बताऊँ तो आप इसको रिलेट कर सकते हो with the stay order. Stay order क्या होता है? स्टे ऑर्डर में जब हमको पता चलता है कि हमारा कोई एक अधिकार है जो वायलेट हो रहा है या होने वाला है, तो वैसी स्थिति में हम जाते हैं किसके पास? हम जाएँगे कोर्ट में जज साहब के पास। जज साहब से बोलेंगे कि जज साहब हमको लगता है कि हमारा ये अधिकार वायलेट हो रहा है, प्लीज इसको बचाइए। तो जज साहब क्या करेंगे? जज साहब एग्जामिन करेंगे सारी चीजों को। हाउएवर एग्जामिन करने में हो सकता है कि बहुत समय लग जाए। जैसा कि आपको पता है इंडिया में when we talk about judiciary तो ये एक डिलेड जस्टिस के लिए थोड़ा सा फेमस है। तो जस्टिस चूँकि डिलेड होगी यानी समय लगेगा चीजों को आइडेंटिफाई करने में, तब तक आपका राइट कंटिन्यूअसली वायलेट नहीं होना चाहिए, राइट। तो ऐसी स्थिति में जज साहब क्या करेंगे, एक स्टे ऑर्डर लगा देंगे, एक इंजंक्शन ग्रांट कर देंगे, जहाँ पर टेम्पररीली एटलीस्ट जब तक कि केस डिसाइड नहीं हो जाता तब तक के लिए ये जो एक्ट हो रहा था, जिस एक्ट की वजह से आपका राइट वायलेट हो रहा है, उस पर्टिकुलर एक्ट पे फुल स्टॉप लगाया जा सकता है। कब तक के लिए? जब तक के लिए ये जजमेंट जो है वो फाइनली एग्जामिन होने के बाद नहीं आ जाता। And that is what is known as injunction. Injunction देखते हैं। In, sir, injunctions are the court orders that, for example, may prohibit the wrongdoer from harming the victim or preventing the former from trespassing the latter's property. ठीक है, जी, अब आते हैं आगे। Now we are talking about something which is known as the kinds of wrongful acts या फिर काइंड्स ऑफ टॉर्ट्स। अगर हम बात करें काइंड्स ऑफ टॉर्ट्स की, तो यहाँ पे मेजरली आपको जो बताए गए हैं वो है एक तो इंटेंशनल टॉर्ट, दूसरा आपका नेग्लिजेंस बताया गया है, and third they have talked about strict liability. ठीक है, इन तीन चीजों के बारे में बात करी गई है। जैसा कि शब्द बता रहा है इंटेंशनल टॉर्ट, इंटेंशनल टॉर्ट ये क्या है सर? इंटेंशनल टॉर्ट एक ऐसा टॉर्ट होगा जहां पर सामने वाले व्यक्ति को विथ पर्पस आपने हार्म पहुंचाया है, जानबूझकर जो है with the intention of causing that harm आपने सामने वाले को नुकसान पहुंचाया है। That is what is known as intentional tort. जैसा कि आप देख सकते हैं, the tort requires that the claimant to show that defendant has caused the harm on purpose, यानी जानबूझ के खुद ब खुद ये हार्म जो है यहां पर पहुंचाया गया है। ठीक है, हाउएवर अब अगर हम बात करें इस प्रकार के टॉर्ट की, तो ऐसे बहुत सारे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल असॉल्ट होता है, बैटरी होता है, फॉल्स इम्प्रिजनमेंट होता है, अनलॉफुल हैरासमेंट होता है, इन्वेजन ऑन समवन्स प्रिवेसी होता है। ऐसे बहुत सारे अलग-अलग नाम हैं जहां पर आप देख सकते हो कि क्या चीज है सर, ये इंटेंशनल टॉर्ट कंसिडर किए जाते हैं। अब आते हैं आगे। Since we are talking about battery and an assault, ये क्या चीज होती है इसको जल्दी से समझ लेते हैं। सर असॉल्ट, असॉल्ट और बैटरी के बीच क्या डिफरेंस होता है? बेसिकली अगर सिंपल शब्दों में बात की जाए तो यहां पर ये कुछ ऐसे एक्ट्स हैं जिससे कि आप सामने वाले व्यक्ति को फिजिकल हर्ट पहुंचा रहे हो। ठीक है, फिजिकल हर्ट। फॉर एग्जाम्पल आप सभी ने बचपन में एक गेम खेला होगा जहां पर जैसे ही आपका फ्रेंड चेयर पे बैठने वाला होता है, आप उसकी चेयर को पुल करते हो और वो व्यक्ति जमीन पे गिरता है और उसको चोट लग जाती है। ठीक है, आपने हमेशा कभी ना कभी लाइफ में जरूर खेला होगा। यही चीज जो है असॉल्ट और बैटरी का सबसे बड़ा, आ, जीता जागता एग्जाम्पल है जिसको आप कंसिडर कर सकते हो। जब भी कभी आप कुछ ऐसा एक्ट कर रहे हो जिससे सामने वाले के मन में ये अप्रीहेंशन आ जाए कि उस व्यक्ति को चोट लग सकती है, I repeat, उस व्यक्ति को चोट लग सकती है एंड फिजिकल हार्म कॉज हो सकता है, ऐसा आभास हो रहा है, तो उस चीज को हम कहेंगे असॉल्ट। एंड जैसे ही सचमुच उसको चोट लग जाती है, हर्ट कॉज हो जाता है, that is when we will, uh, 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 expect it to be known as battery. Battery, ठीक है, व-, जो हम एग्जांपल दे रहे थे उस पर वापस आते हैं। सर चेयर, चेयर को जैसे ही आपने पुल किया, एक एक्शन हो गया। इस एक्शन की वजह से क्या हुआ सर? इस एक्शन की वजह से अब वो व्यक्ति जब तक हवा में है उसको ये चीज पता है कि आपके इस पुलिंग, अ, एक्शन की वजह से उसको हानि पहुँच सकती है, ये अप्रीहेंशन आ गया उसको। एंड जैसे ही वो जमीन पर गिरता है सर उसको हानि पहुँच जाती है। तो जब तक वो हवा में है that is what is known as assault, और जैसे ही वो जमीन पर आके टकराता है that is what is known as battery, that is what is known as battery. ठीक है, I believe कि आपको इन दोनों के बीच का अंतर जो है अब वो समझ में आ गया होगा। चूँकि अब बात कर रहे थे असॉल्ट और बैटरी की, एक और एग्जांपल लेते हैं। Let's suppose आपने किसी व्यक्ति को मारने के लिए अपना हाथ उठाया टू स्लैप हिम, जैसे ही आपने ये हाथ उठाया तो ये असॉल्ट की कैटेगरी में आ गया। क्यों? क्योंकि अब ये हाथ कभी भी उस व्यक्ति के गालों में पड़ सकता है और गालों में छप सकती हैं आपकी उंगलियाँ। लेकिन जब तक कि उस व्यक्ति के गाल पर उंगलियाँ नहीं छप जाती, यानी उसको जब तक आपका हाथ छू नहीं लेता, ये पूरे ड्यूरेशन के दौरान it is something which is known as assault. And जैसे ही उस व्यक्ति को आपके हाथ छू देते हैं और गालों पर निशान पड़ जाते हैं, यानी आपने फिजिकल हार्म जो है वो कॉज कर दिया है, उस वक्त हम इसको कंसिडर करेंगे बैटरी, बैटरी, बैटरी। ठीक है, I hope आपको ये चीज समझ में आगे होगी। तो the intentional tort of battery occurs when the defendant causes the touching of the claimant with the intent, intent to cause harm or offense. Both intent and causation are required for the tort of battery to occur. For example, if defendant intends to commit battery by hitting the claimant in the head but ends up killing him, this amount to battery as his intentional act caused the death. ठीक है, मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिया है, आप I believe कि इस चीज को अब समझ जाओगे। अब आते हैं आगे। Now we are talking about false imprisonment, and imprisonment में बेसिकली दो टर्म्स यूज हुए हैं, one is confinement, the other one is restraint. एक हो गया कंफाइनमेंट, दूसरा हो गया रेस्ट्रेंट। समझ लेते हैं जल्दी से। सर सपोज करिए, सपोज करिए कि आपके घर के पास ये आपका घर है और आपके घर के आगे एक रोड जाती है, लेकिन आप जब भी कभी आपको बाहर जाना है इस रोड से, ऐसे ना जाकर आप ये गली से होते हुए जा रहे हो।
एंड इसके पीछे कुछ भी कारण हो सकता है, जाना आपने यही है लेकिन आप जा रहे हो पूरा का पूरा ये रास्ता कवर करके। क्यों जा रहे हो? कारण कुछ भी हो सकता है। हो सकता है कुछ ऐसा कारण हो जिसको देखे बिना आपका मन नहीं लगता, तो देखना तो बनता है, और उस कारण का घर जो है वो यहां पे है। ठीक है, अब हुआ क्या? हुआ ये कि एक दिन उनके पिताजी को पता चल जाता है कि भाई आप इस रोड पे क्यों आते हो। तो उन्होंने क्या किया, जैसे ही आप इस रोड से गुजरना चाह रहे थे उसके पिताजी ने आपको यहां पर रोक लिया और बोला कि अब आप यहां से आगे नहीं जा सकते, कोई और रास्ता चूज कर लो। तो इस चीज को क्या कहा जाएगा? ये तो मैंने एग्जाम्पल के तौर पे समझाया, लेकिन इस चीज को जहां पर आप जिस डायरेक्शन में जाना चाहते हो एंड लॉफुली जिस डायरेक्शन में जाने के लिए अनुमति है, आपको अगर वहां नहीं जाने दिया जाए, so that is something which will be named as restraint. क्या बोलेंगे इसको? रेस्ट्रेंट। रेस्ट्रेंट क्या है सर? जिस डायरेक्शन में आप जाना चाहते हो उस डायरेक्शन में अगर आपको नहीं जाने दिया जाए, that is what is known as restraint, wrongful restraint. लेकिन लेट सपोज, लेट सपोज कि आपको किसी भी डायरेक्शन में अब जाने ना दिया जाए, चारों तरफ से फील्डिंग जमा दी गई है आपके लिए, अब आप कहीं से भी निकलकर नहीं जा सकते, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा sir? This will be known as confinement. Confinement, why confinement? क्योंकि आपको चारों तरफ से घेर लिया गया है और किसी भी डायरेक्शन में जाने के लिए नहीं दिया जा रहा है, तो उसको हम रॉन्गफुल कंफाइनमेंट मानेंगे। रॉन्गफुल रेस्ट्रेंट, जिस डायरेक्शन में आप जाना चाहते हो उस डायरेक्शन में जाने ना दिया जाए। रॉन्गफुल कंफाइनमेंट, जब आपको किसी भी डायरेक्शन में जाने नहीं दिया जा रहा है और आपकी फ्रीडम को, लिबर्टी को जो है रोक दिया गया है, कर्ब कर दिया गया है, that is what is known as wrongful confinement. एक और एग्जांपल देते हैं आपको। ये एक पर्टिकुलर ब्रिज है बड़ा सा, इस ब्रिज के नीचे से नदी बहती है एंड यहां पे पेवमेंट बना हुआ है। हुआ क्या सर? हुआ ये कि मंत्री जी आने वाले थे और बेसिकली इस पर्टिकुलर ब्रिज के नीचे जो है बोट रेस होने वाली थी एंड बोट्स जो है यहां से गुजरने वाली थी। लेकिन इस बोट रेस को देखने के लिए क्या किया गया, इस पूरे पेवमेंट को यहां से ब्लॉक कर दिया गया, यानी यहां पर इस पेवमेंट पे कोई भी नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि यहां पर स्टेज बनाया गया जिस पे सारी की सारी चेयर्स रखी गई और लोग जो है यहां पर बैठ के, मंत्री जी यहां पर बैठ के चीजों को देखेंगे। एक व्यक्ति था, उसका नाम था श्याम।
श्याम जो है वो हर दिन यहां से होता हुआ अपने ऑफिस जाया करता था, लेकिन इस दिन जिस दिन यहां पर बोट का कंपटीशन हो रहा था, राम को, श्याम को यहां से जाने के लिए नहीं दिया गया। अब चूंकि श्याम को जाने नहीं दिया गया तो श्याम ने क्या किया सर, श्याम ने क्लेम कर दिया रेस्ट्रेंट और चले गए कोर्ट में कि सर मुझे जो है रॉन्गफुली कंफाइन किया गया है एंड मुझे जाने नहीं दिया गया। तो यहां पर जज साहब ने क्या बोला, जज साहब ने ये बोला sir this is not wrongful confinement but this is what is wrongful restraint. लेकिन आपके पास ऑप्शन था, आप दूसरा पेवमेंट लेकर भी जा सकते थे। तो I believe यहां पर जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं आपको वो केस लॉ नहीं है, बट रादर सिर्फ और सिर्फ इतना है कि जब आपको एक डायरेक्शन में जाने से रोका जाए that is what is restraint. जब आपको किसी भी डायरेक्शन में बाहर जाने से रोक दिया जाए that is what is known as confinement. बस इतनी सी चीज है जो आपको यहां पर समझनी है। चलिए अब आते हैं आगे। यहां पे एग्जांपल्स देख सकते हो आप। The defendant intentionally locks the claimant in the classroom without having the legal authority to do so. The claimant knows that he is trapped. अब आते हैं आगे। सर Trespass टू लैंड, आप सभी ने बचपन में देखा होगा या किया भी होगा कि हमारे कॉलोनी में एक अंकल होते हैं जिनके घर अगर बॉल चली जाए वो कभी नहीं देते। फिर भी एट टाइम्स जब गर्मी का मौसम होता है, हम क्रिकेट खेल रहे होते हैं, जैसे ही बॉल जाती है तो फिर जिसने बॉल मारी वो लेके आएगा भाई, एंड इस चक्कर में वो बंदा धीरे से दीवार कूद कर जाता है और उनके यहां से बॉल लेकर आता है। जो ये पूरा का पूरा एक्ट है दीवार कूद कर जाना किसी की प्रॉपर्टी में, that is what is known as trespass. जब आप किसी के लैंड पर बिना उसकी अनुमति के, बिना उसकी कॉन्सेंट के जा रहे हो अंदर एंड उसके लैंड पे एंटर कर रहे हो, that is what is known as trespass. ठीक है, that is what is known as trespass. तो what is trespass? Sir, basically when the defendant has the intent to physically invade the real property of the claimant and does not invade physically without the claimant's approval, यानी उनका कॉन्सेंट या फिर अप्रूवल जो है वो नहीं मिलता है, तो इस चीज को हम क्या मानेंगे सर? इस चीज को हम Trespass मानेंगे। ठीक है जी। अब बात की जा रही है about trespass to chattels. Chattels मतलब यहां पे बेसिकली मूवेबल प्रॉपर्टी की बात हो रही है।
बस इतना ही अंतर है। Movable, sorry, movable property. What do we mean by movable property? Sir आपकी कार, चैरियट्स, ये सारी चीजें जो होती हैं ये आपकी मूवेबल प्रॉपर्टी होती हैं, तो उसकी यहां पर बात करी जा रही है। उसके बाद सर अनलॉफुल हैरासमेंट, जब आप किसी व्यक्ति को फिजिकल हार्म कॉज कर रहे हो एंड बैटरी और असॉल्ट इन्वॉल्व नहीं है बट स्टिल आप हैरासमेंट कर रहे हो, that means ये अनलॉफुल हैरासमेंट हुआ। For example, if the defendant lies to the claimant that the latter son met with a road accident, इसकी वजह से सामने वाले व्यक्ति को क्या किसी प्रकार से असॉल्ट किया गया? नहीं। बैटरी की गई? नहीं। लेकिन इससे क्या नर्वस शॉक हुआ? जी हाँ। तो ये जो नर्वस शॉक हो रहा है वो हो रहा है because of harassment. ठीक है, नेक्स्ट इन्वेजन टू प्रिवेसी, ये आप सभी को पता है बहुत ज्यादा होता है कि आप लोग किसी की फोटो अगर बिना उनकी परमिशन के ले लेते हो तो फिर उस चीज को जो है किसी की फिज-, किसी की प्रिवेसी में इन्वेजन जो है वो कंसिडर किया जाएगा। जी, यहां तक तो चीजें क्लियर थी। अब आते हैं आगे, इंटेंशनल जो हमारे टॉर्ट्स हैं वो खत्म हो जाते हैं। Now we are moving ahead to the negligence part. Sir negligence की बात की जाए तो जैसा कि आपको पता है नेग्लिजेंस बेसिकली क्या होता है, जहां पर आपकी ड्यूटी ऑफ केयर है लेकिन आप वो ड्यूटी ऑफ केयर को फुलफिल करने में फेल हो गए हो, जिसकी वजह से सामने वाले व्यक्ति को नुकसान पहुंचता है, that is what is known as negligence. For example, आपने नेग्लिजेंस के केसेस बहुत सारे सुने होंगे जहां पर हॉस्पिटल्स में सर्जरी करी जाती है, बट सर्जरी के दौरान कुछ एक foreign product, for example scissor या फिर कॉटन वूल, ये सारी चीजें जो हैं वो बॉडी के अंदर ही छोड़ दी जाती हैं। That is what is known as negligence. ठीक है, देखते हैं यहाँ पे क्या बोल रहे हैं। When the wrongdoer or the defendant has been careless in a way that harms the interest of the victim or the claimant. ठीक है, इसके लिए आपको तीन एलिमेंट्स जो हैं वो स्टैब्लिश करने पड़ते हैं। कौन-कौन से हैं? पहला, the defendant owes a duty of care to the victim, कि एक ड्यूटी ऑफ केयर जो है वो विक्टिम की तरफ थी। दूसरा, there is a breach of duty, and तीसरा, इस ब्रीच ऑफ ड्यूटी की वजह से हार्म जो है वो कॉज हुआ है, हार्म जो है वो कॉज हुआ है। समझ में आ गया? Very good. Duty of care, जैसा कि आपको बताया, landlord owes a duty of care with reasonable foresight to his tenants. Breach of duty क्या होता है? जब वो ड्यूटी ऑफ केयर जो थी उसको ब्रीच कर दिया गया, उसको फुलफिल नहीं किया गया, एंड अगर उसकी वजह से कुछ नुकसान होता है तो that is what is known as the breach of duty से होने वाला लॉस।
ठीक है, अब आते हैं सर आगे, very important thing and that is strict liability and absolute liability. Strict liability को समझने के लिए आपको समझना होगा एक principle, and that principle says whoever brings upon his land, वो कोई भी व्यक्ति जो अपनी जमीन पर कुछ ऐसी चीज लेकर आ रहा है जो कि डेंजरस इन नेचर है, एंड अगर वो एस्केप करती है एंड अगर वो बाहर भाग जाती है तो उसकी वजह से होने वाले नुकसान के लिए आप लायबल ठहराए जाओगे। I repeat again in English, whoever brings upon his land anything which is of dangerous nature and if that thing escapes, then such, uh, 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 then there will be a liability which will be arisen and this liability will be known as strict liability. ठीक है जी, तो अगर हम ध्यान से देखें तो यहां पे हुआ क्या, एक व्यक्ति है वो अपने लैंड पर लेकर आ रहा है क्या, डेंजरस चीज। सेकंड, ये डेंजरस चीज हो रही है एस्केप, एंड थर्ड, इस डेंजरस चीज की वजह से हो रहा है हार्म कॉज, हार्म जो है वो कॉज हो रहा है। ठीक है, चलिए अब समझते हैं इसको। सर आपको इसके लिए समझना पड़ेगा Bhopal gas leak. Bhopal gas leak में क्या हुआ था sir? There was one gas which is known as methyl isocyanide. ये जो गैस है ये रिलीज हुई कहां से? ये रिलीज हुई हमारे फैक्ट्री आउटलेट से। एंड चूंकि ये फैक्ट्री आउटलेट से रिलीज हुई यूनियन कार्बाइड के, उस वजह से लोगों को जो है बहुत ज्यादा नुकसान हुआ और बहुत सारी मौतें जो हैं वो उस समय हुई। ठीक है, लेकिन अभी चलते हैं हम पीछे और थोड़ा सा आपको बताते हैं about one case which is known as Rylands versus Fletcher. Rylands versus Fletcher, इस केस में क्या हुआ, बेसिकली जो प्लेंटिफ था जिसने केस किया, बेसिकली हुआ क्या सर, एक व्यक्ति था, let suppose mister A and let suppose mister B, इन दोनों की ये जमीनें हैं। ए ने अपनी जमीन पर बहुत ज्यादा मात्रा में पानी जो है वो स्टोर किया, बहुत ज्यादा मात्रा में पानी जो है वो स्टोर किया। एंड ये पानी जब उसने स्टोर किया तो ये शाफ्ट जो है वो लगवाए, लेकिन ये शाफ्ट जो है जब इनकी, अ, एक तरह से आप समझ लो सर्विसिंग हो रही थी तो जो इंजीनियर्स हैं वो उसके शाफ्ट को अच्छे से प्रॉपरली लगा के नहीं गए, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा एक दिन बारिश हुई। जब बारिश बहुत ज्यादा हुई तो ये शाफ्ट टूट गया और पूरा का पा-, पूरा पानी बी की कोल माइंस में कुछ इस तरीके से चला गया, जिसकी वजह से बी को बहुत ज्यादा नुकसान जो है वो झेलना पड़ा।
यहां पर एक प्रिंसिपल जो है वो निकल कर आया, and that principle is the principle of strict liability. Principle of strict liability ये बोलता है whoever brings upon his land anything which is of dangerous nature, यानी इतना सारा पानी इकट्ठा करना लैंड पे, ये तो डेंजरस नेचर हो गया, क्योंकि हम हम नॉर्मली अपने घरों में इतना पानी तो इकट्ठा करेंगे नहीं, अपने लैंड पे इतना पानी तो इकट्ठा करेंगे नहीं, बट अगर आपने पूरा का पूरा एक रिजर्वायर बना रखा है, that means it it becomes dangerous. And जब ये चीज एस्केप होती है, एस्केप भी हुई है सर, जिसकी वजह से किसी व्यक्ति को नुकसान होता है, सर नुकसान भी हुआ है, तो इस चीज पे क्या अराइज होगी sir? Strict liability. Strict liability का मतलब now this person will be held liable for the loss that has been occurred to B. ठीक है, लेकिन स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में कुछ एक चीजें हैं। क्या? तो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में आप यूज कर सकते हो, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में आप यूज कर सकते हो something which is known as what sir? Something which is known as exceptions. कौन से exceptions sir? Exceptions such as act of God, कि भाई ये तो हमारी वजह से नहीं हुआ, भगवान का द्वारा किया गया एक्ट था, which was out of our control, या फिर इनएविटेबल एक्सीडेंट, इनएविटेबल एक्सीडेंट, ठीक है, या फिर प्लेंटिफ जो केस कर रहा है he was the wrong doer, उनकी खुद की गलती है, प्लेंटिफ द रॉन्ग डूअर। तो ऐसे कुछ एक्सेप्शंस का उपयोग करके आप स्ट्रिक्ट लायबिलिटी से बच सकते हो, जहां आप ये प्रूफ कर दो कि ये जो एक्ट हुआ है वो एक्ट ऑफ गॉड है, या आप प्रूफ कर दो कि ये तो इनएविटेबल एक्सीडेंट है, ये ऐसा एक्सीडेंट है जिसको टाला ही नहीं जा सकता था, या तो आप प्रूफ कर दो कि प्लेंटिफ जो है वो खुद में खुद रॉन्ग डूअर रहा है। अगर आप ये प्रूफ कर देते हो तो आप स्ट्रिक्ट लायबिलिटी से बच सकते हो। हाउएवर ये चीज जब इंडिया में हुई, जब इंडिया में हुई कब सर? जब इंडिया में MC Mehta versus Union of India case आया, तो वहां पर यह साफ साफ बोला गया, साफ साफ बोला गया कि हम इंडिया में क्या यूज करेंगे सर? एब्सोल्यूट लायबिलिटी जो है वो यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे? Absolute liability. What is absolute liability sir? Absolute liability को अगर जानना है आपको तो आपको बस सिर्फ इतना पता होना चाहिए, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में आप क्या यूज कर सकते हो सर? इसमें हम एक्सेप्शंस यूज कर सकते हैं। स्ट्रिक्ट लायबिलिटी में से माइनस कर दो एक्सेप्शंस को, माइनस कर दो एक्सेप्शंस को, यानी हटा दो एक्सेप्शंस, तो वो क्या बन जाएगा? Absolute liability.
And what do we mean by that? By this we mean अगर कोई व्यक्ति अपनी जमीन पर ऐसी कुछ चीज लेकर आ रहा है, ऐसी कुछ चीज लेकर आ रहा है जो डेंजरस इन नेचर है, एंड अगर वो एस्केप कर जाती है, then in such a scenario that person would be held liable absolutely for that damage. यहां पर आप किसी प्रकार का भी एक्सेप्शन जो है वो क्लेम नहीं कर सकते, ठीक है जी। अब यहां पर आप देख सकते हो, यहां पे बताया गया कि किन-किन तरीकों से जो है वो हार्म जो है कॉज, अ, अ, हार्म जो है वो झेला जा सकता है। तो सर एक तो प्रॉपर्टी, अ, जो है उसको नुकसान पहुंचे या किसी और प्र-, प्र-, प्रकार की प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचे, बॉडीली इंजरी हो सकती है या फिर इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो है उसको हानि पहुंच सकती है, ठीक है। अब यहां पर आपको बताया गया पूरा का पूरा कि पर्पस क्या है टॉर्ट लॉ का। तो सर सबसे पहला पर्पस तो यह है कि डिटरेंस हो। डिटरेंस का मतलब कि जो एक्ट इस प्रकार के सिविल रॉन्ग्स होते हैं ऐसे एक्ट्स कंटिन्यूअसली जो है और ज्यादा देखने को ना मिले। Next, fair and just response होना चाहिए। अगर किसी विक्टिम को लॉस हुआ है तो उस पर्टिकुलर विक्टिम के लॉस को आपको सेटिस्फाई करवाना होगा। Next, law spreading. Law spreading का मतलब कि अगर किसी एक पर्टिकुलर चीज के लिए सामने वाले व्यक्ति को आपने नुकसान पहुंचाया, for example tort can be used as a tool to spread loss to a wider community, जैसे कि where the manufacturer of a product has to pay compensation, the manufacturer may recover the loss by transferring this to the consumers. कैसे? By increasing the price of the product. तो इस तरह से आप जो है समझ सकते हो कि लॉस को स्प्रेड किया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर आपने इंश्योरेंस भी लिया होगा तो आपने ये चीज जरूर देखी होगी, ठीक है जी। Guys, with this we have come to an end to the session. आपसे गुजारिश रहेगी कि इस वीडियो को आप बहुत अच्छे से देखें, नोट्स बनाएं और फिर जाके एक बार वापस अपनी बुक को पढ़ें क्लास ट्वेल्थ की Legal Studies की, एंड उसमें आप पढ़ें Law of Torts का topic. I am pretty much sure कि आपको maximum of the maximum questions जो इससे आएंगे वो बन जाएंगे, आपका कोई भी सवाल यहाँ पे गलत नहीं होगा, ठीक है। और आगे आने वाले सेशंस के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। With this I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।